तो इसमें match list one with list two. देखिए पहली है रिएक्शन अमाइन के साथ N A N H two N A N O two plus H C L की रिएक्शन हो रही है। सिंपल डाइजोनेज एजोटाइजेशन की होगी तो यहाँ नहीं ये हो गई आपकी एन टू पॉजिटिव बन जाएगा। उसके बाद एच टू के साथ हो रही है रिएक्शन तो ओ अटैक करेगा एन टू निकल जाएगा और यहाँ पर ओ एच रह जाता है, यानी यहाँ पे बन गया फिनोल। ओके, सो ए को हो गया यहाँ पे टू, तो ए का टू हो गया, तो देखिए ये भी कट गया, ये भी कट गया, ये भी। अगर आपको सिर्फ एक रिएक्शन आती थी पहली वाली भी, उससे भी आपको फाइनल आंसर आ गया फोर। बाकी की रिएक्शंस भी देख लेते हैं। फिनोल के साथ जब आप देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड रिएक्शन है ये, तो आपको पता होनी चाहिए कि जब Na2 phenol के साथ Na2Cr2O7 और H2SO4 की प्रेजेंस रिएक्शन करते हैं तो क्या बनता है इसमें बेंजोक्विनोन। तो बेंजोक्विनोन का स्ट्रक्चर क्या होता है, देखिए ये इधर double bond O double bond O, okay, इसको क्या बोलते हो बेंजोक्विनोन, वन फोर बेंजोक्विनोन। तो ये हो गया फोर, मैच कर रहा है। अगेन ये वाला C H C L three aqueous N O H और इसके साथ रिएक्शन हो रही है, तो ये क्या होगी आपके Reimer Tiemann reaction. Reimer Tiemann reaction में क्या बनता है सैलिसल्डिहाइड, यानी ये वाला प्रोडक्ट, ठीक है, तो ये सी का वन। एंड अगेन फिनोल के साथ N A H C O two H के साथ रिएक्शन हो रही है, इसको क्या बोलते हो आप कॉल्ब्स शिमिट रिएक्शन, ठीक है। कॉल्ब शिमिट रिएक्शन में क्या बनता है सैलिसाइलिक एसिड। ये डायरेक्ट क्वेश्चन है गाइस, ये तो नेम रिएक्शन है डायरेक्ट थ्री। तो आई होप आपको समझ में आया होगा, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था।